दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel clear exam पर। आप सभी जानते हैं कि UP TGT, PGT, junior edit, GIC सभी के एग्ज़ाम लगभग नज़दीक हैं। ऐसे में हमें अधिक से अधिक प्रश्न करने की आवश्यकता है, इसलिए हम practice set लेकर आए हैं। इससे पहले हम जीव विज्ञान के पांच practice set डिस्कस कर चुके हैं। इन practice set में उन्हीं प्रश्नों को ध्यान में रखकर बनाया गया है जिनकी pariksha में आने की संभावना है। यह video आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है जिसमें biology से प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न है, पुराने कागयुक्त तनों के आंतरिक ऊतकों व वायु के बीच में गैसों का विनिमय होता है। आंतरिक ऊतकों व वायु के बीच में गैसों का विनिमय किसके द्वारा होता है? वातरंध्रों द्वारा। क्योंकि वातरंध्र कहाँ पाए जाते हैं? तनों की छाल में उपस्थित छिद्र होते हैं जिनकी सहायता से तना वातावरण में गैसों का विनिमय करता है। अगला प्रश्न है, हरे पादपों में निर्मित भोजन पत्तियों से अन्य भागों में स्थानांतरित होता है। भोजन पत्तियों से अन्य भागों में स्थानांतरित किसके द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा। जाइलम के द्वारा जल स्थानांतरित होता है, जबकि फ्लोएम के द्वारा भोजन पत्तियों से अन्य भागों में स्थानांतरित होता है। जैवमंडल की कुल मोटाई कितनी है? इकतीस किलोमीटर। अगला प्रश्न है, पुराने काष्ठीय ऊतक में गैस विनिमय का मार्ग है। अभी पढ़ा है हमने, पुराने काष्ठीय ऊतक में गैस विनिमय किसके द्वारा होता है? वातरंध्र लेंटिसेल द्वारा। अगला प्रश्न है, पौधों में सक्रिय विभाजन होते हैं। पौधों में सक्रिय विभाजन किसके द्वारा, किसमें होते हैं? प्ररोह शीर्ष में। प्ररोह शीर्ष में और मूल शीर्ष में पौधों में सक्रिय विभाजन होते हैं। अगला प्रश्न है, विलयों का स्थानांतरण प्रारंभिक रूप में होता है। विलयों का स्थानांतरण प्रारंभिक रूप में, सोल्यूट्स का स्थानांतरण किसके प्रारंभिक रूप में किसके द्वारा होता है? फ्लोएम द्वारा। अगला प्रश्न है, मूल रोम का कार्य है। मूल रोम का क्या कार्य है? मूल रोम का कार्य है मूलाग्र की रक्षा और गुरुत्वानुवर्ती गति का नियंत्रण करना। मूलाग्र की रक्षा और गुरुत्वानुवर्ती गति का नियंत्रण करना किसका कार्य है? मूल रोम का कार्य है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जड़ का प्रमुख भाग होता है। जड़ का प्रमुख भाग होता है मूल रोम प्रदेश। मूल रोम प्रदेश जड़ का प्रमुख भाग होता है। अगला प्रश्न है, पेशी में संकुचन का कारण है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पेशियों में संकुचन का क्या कारण है? तो पेशी में संकुचन का कारण है मायोसिन और एक्टिन, दोनों ही कारणों से पेशियों में संकुचन होता है। अगला प्रश्न है, एक वृक्ष के पुराने तने की अनुप्रस्थ काट में 50 वार्षिक वलय मिलते हैं तो वृक्ष की आयु कितनी होगी? जितने वार्षिक वलय मिलते हैं उतने ही उसकी आयु होती है, तो कितनी आयु होगी? 50 वर्ष। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, वुड का सामान्य नाम है, कास्ट का सामान्य नाम क्या है? द्वितीयक जाइलम। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। द्वितीयक जाइलम किसे कहते हैं? कास्ट को। सह कोशिकाएं मिलती हैं, जुड़ी हुई सह कोशिकाएं मिलती हैं, किससे मिलती हैं सह कोशिकाएं? जुड़ी हुई चालनी नलिकाओं से। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। जुड़ी हुई चालनी नलिकाओं से से सह कोशिकाएं मिलती है। अगला प्रश्न है, कौन सा ऊतक पौधों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है? कौन सा ऊतक पौधों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा ऊतक है जो पौधों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है? दृढ़ ऊतक। दृढ़ ऊतक क्या काम करता है? ये बहुत ज्यादा दृढ़ होता है, अर्थात इसकी कोशिका भित्ति अत्यंत मोटी होती है, इसलिए यह यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, असंवहनी पादपों में नहीं पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, असंवहनीय पादपों में नहीं पाए जाते। दारू वाहिका, जाइलम वेसल्स, जाइलम वेसल्स असंवहनीय पादपों में नहीं पाए जाते। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, काग कोशिका भित्ति का एक महत्वपूर्ण घटक है। काग कोशिका भित्ति का महत्वपूर्ण घटक है, क्या है? सुबेरिन। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। सुबेरिन काग कोशिका भित्ति का महत्वपूर्ण घटक है। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन अस्थायी है और पकाते समय तथा भंडारण करने पर आसानी से नष्ट हो जाता है? तो ऐसा कौन सा विटामिन है? Vitamin C. Vitamin C क्या है? अस्थायी है और पकाते समय और भंडारण करते समय आसानी से नष्ट हो जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त के थक्के के जमने में मदद करता है? सभी को पता होगा विटामिन के। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, बेरी बेरी भूख नहीं लगना, बदहजमी, थकान, हृदय और रुधिर वाहिकाओं का कमजोर हो जाना कौन से विटामिन की निशानियां हैं? तो बेरी बेरी रोग विटामिन बी बी वन की वजह से होता है, बी वन के कारण होता है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, विटामिन डी किसमें पाया जाता है? विटामिन डी किसमें पाया जाता है? इन सभी में। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप से संबंधित नहीं है? कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप से संबंधित नहीं है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप से संबंधित नहीं है। विटामिन ए का रासायनिक नाम दिया है रेटिनोल, तो यह बी कॉम्प्लेक्स से संबंधित नहीं है, जबकि vitamin folic acid vitamin B को और thiamine vitamin vitamin B one और राइबोफ्लेविन किसका नाम है? विटामिन बी टू का।
बाकी सभी कॉम्प्लेक्स ग्रुप ग्रुप से संबंधित है। अगला प्रश्न है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व हैं। दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व हैं कैल्शियम और फास्फोरस। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, खुराक में प्रोटीन की अत्यधिक कमी से निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी हो सकती है? प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? ऑप्शन नंबर हमारा करेक्ट होगा क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर और मैरेस्मस दोनों रोग किसकी कमी से होते हैं? प्रोटीन की कमी से। सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन किसमें पाया जाता है? सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन किसमें पाया जाता है? सोयाबीन में। अगला प्रश्न है, पर्णहरित में पाया जाने वाला धात्विक तत्व है। पर्णहरित में पाया जाने वाला धात्विक तत्व है मैग्नीशियम। अगला प्रश्न है, पेलाग्रा रोग किस पोषक पदार्थ की लगातार कमी से होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पेलाग्रा रोग नियासिन की कमी से होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा पौधा आंशिक मूल परजीवी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंशिक मूल परजीवी है चंदन, आंशिक मूल परजीवी पौधा है। पत्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? पत्तियों में कौन सा तत्व पाया जाता है? मैग्नीशियम। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया का प्रथम चरण होता है। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया का प्रथम चरण होता है सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको आज के हमारे प्रश्न पसंद आए हों तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।